हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो गाइस आज मैं आपके साथ एक और PRODUCT REVIEW शेयर करने जा रही हूँ। तो गाइस आज मैं जिस प्रोडक्ट का रिव्यू आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो है Jovees apricot and almond face scrub. तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक बात बोलना चाहती हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरी वीडियो से रिलेटेड नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना, क्योंकि इसी से मिलती है हमें मोटिवेशन और अच्छी अच्छी वीडियोस अपलोड करने की। तो गाइस अगर किसी प्रोडक्ट का रिव्यू देखना चाहते हैं तो आपको PRODUCT REVIEWS की प्लेलिस्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से चेकआउट कर लेना। और गाइस अगर आप कोई होम रेमेडी चाहते हैं या फिर HOMEMADE FACEPACK चाहते हैं तो उसकी प्लेलिस्ट का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज की वीडियो। तो गाइस आज हम जिस प्रोडक्ट का रिव्यू करने जा रहे हैं वो है Jovees apricot and almond face scrub. तो for fresh and radiant skin, for normal to dry skin. तो गाइस अगर आप इस फेस स्क्रब को यूज़ करते हैं तो इसके साथ क्या होगा, एक तो आपकी जो स्किन है वो फ्रेश दिखनी स्टार्ट होगी, आपके फेस पे ग्लो आएगी, चमक आएगी। और इसके साथ साथ जो भी आपके फेस पे डेड स्किन सेल्स है वो दूर होंगे और इसके साथ साथ white heads and black heads की प्रॉब्लम भी दूर होगी। तो इसका नेट वेट है one, uh, sorry, two twenty gram. तो, अ, मैंने इसे पर्पल डॉट कॉम से परचेज़ किया है। तो purple haul की वीडियो का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से चेकआउट कर लेना। तो गाइस इसका जो मार्केट प्राइस है वो है टू फोर्टी एंड जो इसकी शेल्फ लाइफ है वो आपको इजीली थ्री इयर्स इसकी शेल्फ लाइफ मिल जाएगी। तो गाइस मैंने इस प्रोडक्ट को काफ़ी टाइम यूज़ किया, पंद्रह से बीस दिन मैंने इसे यूज़ किया। हफ्ते में दो बार आपको इस प्रोडक्ट को यूज़ करना है तो आपको इसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। तो गाइस सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसकी पैकेजिंग की। तो ये प्रोडक्ट आपको एक ट्यूब की, अ, फॉर्म में मिलेगा, ट्यूब की पैकेजिंग है इसकी, ट्यूब की तरह की हुई है और, अ, बहुत ही अच्छी पैकेजिंग की हुई है। और गाइस जो भी इसके इंग्रेडिएंट्स हैं या फिर इसे यूज़ करने का मेथड है वो इसके पीछे इन्होंने मेंशन किया हुआ है। तो गाइस सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके एक्टिव इंग्रेडिएंट्स की। तो इसमें है apricot kernel oil, almond oil, wheat gram oil and walnut shell powder. तो गाइस ये इसके एक्टिव इंग्रेडिएंट हैं और इसके बाद इसे हमें यूज़ कैसे करना है। तो गाइस इसे हमें अपने फेस एंड नेक पे दोनों पे यूज़ करना है, हफ्ते में दो बार यूज़ करना है। और इसे हमें अपनी ना फिंगर टिप्स के हेल्प से हल्के हाथों से जेंटली मसाज करना है दो से तीन मिनट तक।
तो सर्कुलेशन मोशन में करना है और उसके बाद हमें इसे रिंस ऑफ कर देना है। तो उसके बाद आप इसका कोई भी मॉइस्चराइज़र या फिर लोशन लगा सकते हैं, कुछ भी लगा सकते हैं, फेस क्रीम लगा सकते हैं अपने फेस पे। गाइस अगर हम इस फेस स्क्रब को यूज़ करते हैं उसके बाद हमारी स्किन जो है वो ड्राई नहीं होती, तो आपको एक अच्छी एंड स्मूथ फ्रेश स्किन मिलेगी अगर आप इसे यूज़ करेंगे। तो गाइस इसके अलावा जो इस फेस स्क्रब पे मेंशन किया है वो है a cream based scrub that contain specially treated granules which and in removing dead epithelial cells improves the quality of cells and gives skin a youthful and fresh look. तो गाइज़ अगर आप इस फेस स्क्रब को यूज़ करेंगे आपकी स्किन जो है वो फ्रेश दिखेगी, आपके फेस पे ग्लो आएगा और इस फेस स्क्रब को यूज़ करने से आपकी स्किन जो है वो ड्राई नहीं हो, होगी। तो अभी मैं आपको इसका टेक्सचर दिखाती हूँ कि इसका टेक्सचर क्या है और इसका कलर क्या है। तो गाइस जो ये फेस स्क्रब है इसमें जो इसका टेक्स कलर है वो वाइट कलर है और क्रीम क्रीम बेस्ड है और इसमें छोटे-छोटे पार्टिकल्स हैं जो आपकी स्किन को हार्श नहीं करते। तो आपको क्या करना है, अपनी फिंगर टिप्स की हेल्प से इसे दो से तीन मिनट के लिए सर्कुलेशन मोशन में जेंटली मसाज करना है अपने फेस पे। तो अभी मैं आपको करके दिखाती हूँ। तो आपको हल्के हाथों से इसे मसाज करना है, बहुत ज़्यादा आपको रगड़ना नहीं है, बहुत ज़्यादा टाइट हाथ नहीं लगाने हैं आपको अपने फेस पे। तो हल्के हाथों से करना है। दो से तीन मिनट करने के बाद आपको क्या करना है, अपने फेस को वॉश कर लेना है और उसके बाद आप अपने फेस पे कोई भी फेस मॉइस्चराइज़र लगा सकते हैं या फिर कोई भी क्रीम लगा सकते हैं। अगर आप जोविस की ब्राइडल फेस क्रीम का रिव्यू देखना चाहते हैं तो उसकी प्लेलिस्ट का, उसकी वीडियो का लिंक आपको नीचे प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, आप वहां से चेकआउट कर लेना। तो गाइस अगर आप वो यूज़ करेंगे तो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। और इसके साथ साथ मैंने जो भी इसकी ब्राइडल फेस वॉश का रिव्यू भी अपने चैनल पे अपलोड कर दिया है, अगर आपने वो अभी तक नहीं देखा तो उसकी वीडियो का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर आपको एंड स्क्रीन पे भी मिल जाएगा। तो आप ज़रूर देखना और उन चीज़ों को भी ट्राई करना। तो गाइस मुझे इस फेस स्क्रब को यूज़ करके बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। इसके साथ जो भी हमारे फेस पे डेड स्किन होती है वो रिमूव होती है, वाइट हेड्स होते हैं वो दूर होंगे और इसके साथ साथ ब्लैक हेड्स भी। तो गाइस यही थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना। और गाइस अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि मेरी वीडियो से रिलेटेड सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। Thank you friends.